ये है गुलबास का पौधा। पेड़ पौधों के चमत्कारिक लाभ हम आपको बता चुके हैं। उसी क्रम में गुलबास, ये जो कॉमन पौधा है, आपने घरों में देखा होगा, ये आउटर साइड भी लगा रहता है कुछ घरों में। आप पत्ती और ये पुष्प देख के समझ जाएँगे, ये गुलबास का पौधा है मित्रों। और ये कृष्ण कलिका के नाम से भी फ़ेमस है, अगर आप जो भी नाम से जानते हैं, और इसको अंग्रेज़ी में फोर ओ क्लॉक प्लांट भी बोलते हैं। तो जिस भी नाम से आप सम, समझते हैं, इसका चमत्कारिक हम आपको लाभ बताने वाले हैं, तो आपको फ़ायदा होगा। वीडियो में बने रहिए अंत तक। अगर आप इसके बारे में जानकारी चाहते हैं तो आपको बहुत लाभ होने वाला है, इसको मिस मत करना। मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर उमाश्री, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। ये पौधा बहुत ही उत्तम होता है और शुभ भी होता है। कई बार हमसे कोई उधार पैसे ले जाता है और लौटाने में आनाकानी करता है, क्योंकि उसकी नीयत पैसा वापस देने की होती ही नहीं है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, गुलबांस के दो बीज लेने हैं और उसका चूर्ण बना लेना है। सरसों के तेल में डालकर एक कागज़ पर उस व्यक्ति का नाम ले लिखना है जो आपको पैसे नहीं दे रहा है और आनाकानी कर रहा है। उसका नाम लिखकर आपको तेल में डुबो कर रखना है और उसमें ये चूर्ण चूर्ण डाल देना है और इसको संभाल के रखना है। कुछ ही दिनों में आपका काम हो जाएगा और कागज़ को निकाल के जला दें और तेल किसी पौधे में डाल दें या झाड़ पे डाल दें या किसी अन्य स्थान पे फेंक दें। इसको अगर गुरुवार के दिन काम में लेते हैं तो गुलबास के आप दो बीज ले लीजिए या जितना मर्जी पाँच बीज भी ले सकते हैं, इसका कोई काउंटिंग नहीं है। और अपने शर्ट की जेब में रखें, इससे आपके शत्रु भी समाप्त होते हैं, शनि ग्रह का दुष्प्रभाव भी आप पर नहीं पड़ता है। अगर कोई व्यक्ति शनि मंत्र से अभिमंत्रित करके, जो शनि का मंत्र इस प्रकार है, ओम शन शनिश्चराय नमः या ओम शम शनिश्चराय नमः, इसको आप जपिए जितनी ज़्यादा संख्या में आप जप सकते हैं। और गुलबास के दस बीजों को आपकी जेब में रख लीजिए। शनिवार के दिन रखिए तो शनि आपको पीड़ा नहीं देगा। जिनको साढ़े साती चल रही है या ढैया चल रहा है वो ये प्रयोग कर सकते हैं, उनको लाभ होगा। तो गुलबास का पौधा बहुत चमत्कारिक होता है और शनिकृत दोष भी आपके जीवन से मिटाता है और गुरु ग्रह की कृपा आप पर बनाए रखता है। इसके पुष्प का रंग रानी कलर का भी होता है और पीले रंग के पुष्प भी होते हैं जो आपको फ़ायदा दे सकते हैं। देखिए पीले रंग के पुष्प इस तरह के होते हैं। तो आ, आपको जो भी मिले पीले रंग का पुष्प भी आप काम में ले सकते हैं, इससे आपको फ़ायदा मिलता है। तो किसी भी तरह का जो काम होता है आप करवा सकते हैं गुलबांस के बीजों को लेकर और अभिमंत्रित कर सकते हैं।
शनि स्त्रोत से अभिमंत्रित कर सकते हैं और शनि की पीड़ा आप पर दूर हो जाती है। शनि देव स्वयं आपकी रक्षा करते हैं, ऐसा शास्त्रों में लिखा हुआ है। गुलबास के जो बीज होते हैं, शनि की पीड़ा दूर करते हैं, शत्रुओं की पीड़ा भी आप पर कोई प्रभाव नहीं डालती और इसको, इससे आपकी कर्ज की समस्या का भी निदान होता है। जीवन में हर आने वाली बाधा दूर होती है, इससे आपके काम सरलता से बनते ही चले जाते हैं। तो इसके बीज काली मिर्च के जैसे होते हैं, जो इसको जान, इसके पौधे को जानते हैं वो जानकार, जानकारी रखते होंगे। तो इसके बीजों को आप प्रयोग में लीजिए और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करिए। हम हैं एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर Uma Shree. अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। Thank you.